नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Kb electrical maintenance में। और आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार अगर कोई हमारा star delta starter है उसका कोई contactor ख़राब हो जाता है तो हम उसको कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। तो आज हम आपको उसमें प्रैक्टिकली बताने वाले हैं, प्रैक्टिकली रिप्लेस करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि इसको रिप्लेस करते समय किन बातों का हमें ध्यान देना चाहिए जिससे हमें कोई नुकसान ना हो, क्योंकि यहाँ पर थ्री फेज सप्लाई होती है। अगर हमारी कोई कंट्रोलिंग में या हमारी जो पावर सप्लाई है उसमें कोई भी हम मिस्टेक करते हैं तो उससे वहाँ पर बहुत शॉर्ट सर्किट हो सकता है, जिससे हमें काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो इन सभी चीज़ों का हमें इसमें ध्यान देना होता है। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा star delta starter है और इसमें ये हमारा contactor लगा हुआ है डेल्टा contactor. तो डेल्टा contactor में एक फॉल्ट है कि ये इसके जो कॉन्टैक्ट हैं वो जब हम चालू कर रहे हैं उसके बाद चिपक जा रहे हैं, वो रिलीज़ नहीं हो रहे हैं, वापस रिलीज़ नहीं हो रहे हैं। तो ये इसके लिए हमें इसको चेंज करना है। तो सबसे पहले हमें star delta starter के जो कवर है उसको खोलने से पहले जो मेन स्विच है उसको ऑफ कर लेना चाहिए। उसके बाद ही हमें जो स्टार्टर है उसका कवर को खोलना चाहिए और उससे उसमें काम करना चाहिए। तो हमने देखिए यहाँ पर जो मेन फ्यूज़ है उसको ओपन कर लिया है और उसके बाद ये हमारे जो वायर थे इसमें जो हमारे star delta starter के जो मोटर में जो वायर जा रहे थे आउटपुट वाले, उनको निकाल दिया है। और ये हमारे जो ऊपर वाले वायर हैं, जो हमारे इनपुट वाले वायर हैं, तो इनको भी हमें निकाल लेना होगा। तो हमें निकालने से पहले ये चीज़ ध्यान रखना है कि कौन सा वायर हमारा किस जगह कनेक्ट हो रहा था, तो उस पर हमें अच्छे से मार्किंग करके रख लेनी चाहिए, जिससे हम जो भी वायर वहाँ पर कनेक्ट करें वो वही वायर हो। अगर कोई दूसरा वायर हम वहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं तो मोटर उल्टी भी घूमने लगेगी और अगर हम कंट्रोलिंग में कोई मिस्टेक कर सकते हैं तो इससे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, हमारा कौन जो स्टार्टर है वो जल सकता है। तो इसीलिए हमने यहाँ पर टेप से मार्किंग कर रखी है पावर वायरिंग में कि कौन सा वायर हमारा किस जगह पर कनेक्ट हो रहा था। तो इसी प्रकार से अब हमें इसको जो हमारा contactor है तो ये स्क्रू खोल के यहाँ पर जो सीट लगी हुई है जिस पर हमारे सभी contactor माउंट हैं, तो उस सीट को निकाल लेंगे। तो ये स्क्रू खोल लेंगे हम और स्क्रू को खोलने के बाद ये जो हमारे contactor हैं सभी को हम बाहर निकाल लेंगे और आपको एक जगह सही जगह पर रख के वहाँ पर आपको निकाल के दिखाएंगे कि contactor को कैसे चेंज करना है, क्योंकि वहाँ पर हम अच्छे से चेंज नहीं कर सकते थे। तो हमने यहाँ पर निकाल लिया है, जिससे आपको ये अच्छे से क्लियर समझ में आ रहा होगा कि हमारा किस प्रकार से ये contactor लगे हुए हैं। तो ये हमारा मेन contactor है, ये हमारा डेल्टा contactor है जो हम जिसको हमें रिप्लेस करना है। तो ये हमें इसको देखिए यहाँ पर ये जो स्क्रू लगी हुई है ये हमारी इनपुट वायर कनेक्ट थे यहाँ पर, तो इसको हमें निकाल देना होगा। तो जितनी भी इसमें वायरिंग है, जो हमारी डेल्टा contactor है, जितने भी वायर इसमें कनेक्ट हैं, तो सभी वायर्स को निकाल लेना होगा। और सभी वायर को निकालने से पहले उसकी मार्किंग कर लेनी चाहिए अगर आपके पास ड्राइंग नहीं है।
अगर आपके पास ड्राइंग है इस प्रकार की जो हमारे कवर में लगी होती है star delta starter के, अगर आपके पास ड्राइंग है तब तो आप कोई भी वायर निकाल दें, आप ड्राइंग को देख के फिर से आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास ड्राइंग नहीं है तब तो आपको उस पर मार्किंग कर लेनी चाहिए कि कौन सा वायर हम किस जगह से निकाल रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारे इस इन वायर्स को भी हमने निकाल दिया है जो हमारे स्टार contactor में जा रहे थे डेल्टा contactor से। और अब हमें जो इसकी कंट्रोलिंग वाले वायर थे, ये देखिए ये हमारे बहुत ही इम्पोर्टेंट वायर है। इससे अगर हम इसमें कोई मिस्टेक कर देंगे तो हमारा शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है या हमारा contactor ही रन नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर ये हमारे जो वायर्स हैं इनको भी हमें निकाल लेना होगा। तो देखिए इस प्रकार से हमने ये वायर को निकाल लिया है। अभी हम आपको निकाल के इसलिए नहीं दिखा पा रहे हैं क्योंकि हम एक हाथ से वीडियो बना रहे हैं और एक हाथ से काम कर रहे हैं, तो इसीलिए आपको थोड़ा हम निकाल के नहीं दिखा रहे कैसे हम कहाँ से निकाल रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने ये contactor है हमारा, उसको हमने निकाल दिया है, बाहर कर दिया है। और ये हमारे इतने वायर थे इसमें कनेक्ट थे, तो दो वायर हमारे ए बी कॉन्ट जो ए बी पॉइंट होता है contactor का, ये वाले उसमें कनेक्ट थे ए वन में, और ये वाला हमारा जो एन सी पॉइंट थे उसमें कनेक्ट थे। और ये जो वायर था वो हमारा था जो ए टू कॉन्टैक्ट का ए टू टर्मिनल होता है उसमें। तो इस प्रकार से हमें वायर्स का पता होना चाहिए कि कौन सा वायर किस जगह पर कनेक्ट हो रहा था, नहीं तो आप ड्राइंग में देख के देख सकते हैं कि कौन सा वायर कहाँ पर कनेक्ट होना है कंट्रोलिंग का। पावर वायरिंग इसमें बहुत ईजी होती है, वो आप कोई भी देख के कर सकते हैं, लेकिन कंट्रोलिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और अगर हम उसमें मिस्टेक करते हैं तो ये बहुत ही नुकसान पहुंचा सकती है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर हमने जो contactor है, ये हम contactor लेके आए हैं जो हमारा न्यू contactor है, और इसको हमें वहाँ उस जगह पर रिप्लेस करना है। तो देखिए यहाँ पर ये हमारे ऊपर की साइड है, ये हमारे तीन टर्मिनल हैं जहाँ पर इनपुट सप्लाई होगी, और ये हमारे जो स्टार contactor है वहाँ पर उसके contactor में सप्लाई जाएगी, और ये हमारे एनसी कॉन्टैक्ट हैं, तो इसमें भी हमें सप्लाई को देना है जो हमारी कंट्रोलिंग सप्लाई है, तो चाहे हम इसमें दे दें चाहे इसमें, हम दोनों में से किसी में भी दे सकते हैं। और इसके साथ जो हमारी ये जो कॉयल की सप्लाई होती है, यहाँ पर इसी से ये कॉन्टैक्ट रन होता है, तो ये हमारा ए वन पॉइंट है, इसमें हमारे दो वायर कनेक्ट हो रहे थे। और यहाँ पर देखिए इस साइड हमारी ए टू कॉन्टैक्ट जो ए टू टर्मिनल है contactor का, तो इसमें हमारा एक वायर कनेक्ट होना है डेल्टा contactor में। तो इस प्रकार से हमें पता है कि हमें कौन सा वायर किस जगह पर कनेक्ट करना है, और हमारे पास ड्राइंग भी है तो हम उसको भी देख के उसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से इसके अभी हमारा सेम टर्मिनल है इसमें ए वन और ए टू, और इसी प्रकार से हमें इसको जैसा हमारा जो कॉन्टैक्ट फिक्स था वहाँ पर उसको वहाँ पर फिक्स करना होगा। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारे कॉन्टैक्ट जो starter है उसमें जो भी धूल मिट्टी है तो उसको हम ब्रश से अच्छे साफ़ कर लेंगे। इसको बिल्कुल क्लीन कर लेना होगा जिससे कोई भी धूल वहाँ पर ना रहे, कार्बन वगैरह ना रहे। तो इसको साफ़ करने के बाद जो हमारा कॉन्टैक्ट है उसको जहाँ पर फिक्स था, जहाँ पर वो माउंट था, हमें उसको उसी सेम जगह पर उसको माउंट कर देना होगा। वहाँ पर स्क्रू लगे होते हैं तो हमें तीन स्क्रू लगे होते हैं तो उनको अच्छे से माउंट कर देना होगा। इसी सीट में लगे होते हैं, उसमें कस जाते हैं। तो हमने देखिए इस प्रकार से माउंट कर लिया है और अब हमें इसकी जो कंट्रोलिंग वायरिंग है वो हमें इसकी करनी है। तो सबसे पहले ये हमारा एन सी पॉइंट पर ये जो हमारा एक पॉइंट था यहाँ पर कनेक्ट हो रहा है और दूसरी साइड भी हमारा एक वायर कनेक्ट हो रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, अच्छे से टाइट करना है, ये बिल्कुल लूज़ ना रहे। तो ये वाला है, ये हमारा ए टू पॉइंट है। तो ए टू पॉइंट में भी एक हमारा वायर जा रहा है तो इसको भी हमें यहाँ पर कनेक्ट कर देना होगा। तो इसी प्रकार से जो हमारा दूसरी साइड था वहाँ पर ए ए वन पॉइंट था, वहाँ पर दो वायर कनेक्ट हो रहे हैं। तो हमें यहाँ पर दो वायर को कनेक्ट कर देना होगा, जो वायर वहाँ पर कनेक्ट हो रहे थे जहाँ से हमने निकाला था। तो हमें वहाँ पता है, अगर आप पहली बार कभी भी कॉन्टैक्ट पर काम कर रहे हैं, contactor पर काम कर रहे हैं, तो आप अच्छे से इसकी एक बार फ़ोटो भी ले सकते हैं कौन सा वायर कहाँ कनेक्ट है, और जो भी वायर जहाँ से निकाले उस पर मार्किंग भी कर सकते हैं, जिससे कि आप उसको भूलें ना। और अगर ड्राइंग है तो आप ड्राइंग में देख के उसको आराम से कर सकते हैं। अगर आपको ड्राइंग में देखना नहीं आता है तो आपको हमेशा इसकी मार्किंग कर लेनी चाहिए। तो देखिए हमने जो वायर हैं वो कनेक्ट हो गए हैं। अब इसके बाद जो हमारे इस डेल्टा contactor से स्टार contactor में सप्लाई आ रही थी उसको कनेक्ट करना है। तो उसको कनेक्ट करने का एक रूल होता है कि हमें ऊपर अगर हमारा आर फेस आ रहा है उस पॉइंट पे, तो उसी पॉइंट पे हमें दूसरा फेस देना है यहाँ पर। तो अलग फेस को, सीक्वेंस को चेंज करना होता है डेल्टा contactor से स्टार contactor में, जिससे हमारी जो मोटर है उसमें हमारी डबल फेस सप्लाई पहुंच जाए, एक कॉइल में डबल फेस सप्लाई पहुंच जाए। तो देखिए इस प्रकार से हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। तो ये हमारा आर फेस है, तो हमने आर फेस को बी फेस में कनेक्ट किया है और जो हमारा बाई फेस था उसको हमने किसी आर फेस में कनेक्ट कर दिया है। इसी प्रकार से हमने सीक्वेंस को उसको चेंज कर दिया है उसमें। लेकिन जो हमारे जो मेन कॉन्ट मेन सप्लाई आएगी या मेन contactor से जो ओवरलोड रिले में सप्लाई आएगी उसको हमें सेम आर वाई बी जहाँ पर कनेक्ट हो रहा है उस प्रकार से कनेक्ट करना होगा। तो देखिए हमने सभी को कनेक्ट करके और वहाँ पर जो जिसको सीट है वो उसको हमने starter के अंदर माउंट कर दी है, जो starter का हमारा बॉक्स था उसके अंदर माउंट कर दी है, और जो वायर जहाँ पर कनेक्ट थे उसको वहीं पर हमने सेम कनेक्ट कर दिया है। तो ये हमारी इनपुट सप्लाई है। जो वायर जिस जगह कनेक्ट था तो टेप से हमने मार्किंग कर रखी थी तो उसको वहाँ पर लगा दिया है। इसी प्रकार से हमने जो आउटपुट सप्लाई थी उसको भी कनेक्ट कर लिया है। अब इसमें देखेंगे आप तो ये contactor की जो पत्ती थी इसको हमने निकाल लिया है, ये न्यू contactor है। तो इसमें ये जेली है, तो हमें थोड़ी थोड़ी इसमें जेली को लगा लेना होगा। तो जेली को बिल्कुल थोड़ा सा लगाएंगे जिससे उसमें थोड़ा सा मॉइस्चर सा आ जाए, थोड़ा ही बहुत, ज़्यादा नहीं लगाएंगे, और लगा के उसको पत्ती को वहाँ पर माउंट कर देंगे।
और माउंट करने के बाद जो हमारे स्टार्टर हैं उनके सभी कवर को, जो हमारे ये वाइट या ब्लू के कवर हैं, इनको सभी को कवर को बंद करके और जो हमारा कॉन्ट जो स्टार्टर है उसका मेन कवर को भी बंद कर लेना चाहिए। और उसके बाद जो हमारा मेन स्विच है उसको ऑन करके हम इसको टेस्ट करेंगे। तो देखिए टेस्ट करेंगे तो ये हमारा स्टार्टर है वो चालू हो गया है और चालू होने के बाद जो हमारे डेल्टा है उसमें भी ये आ गया है। तो ये हमारा contactor सही से वर्क कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर पहले स्टार में हमारी जो मोटर है वो चलती है, फिर कुछ सेकंड बाद जो हम टाइम सेव करते हैं उसके बाद हमारी जो मोटर है वो हमारी डेल्टा में आ जाती है। तो देखिए ये मोटर लगी हुई है और ये मोटर हम इस स्टार्टर से चला रहे हैं।